देखिए कॉन्सेप्ट ये है कि किसी Lawn Roller को उसमें ग्राउंड में घास काटने की मशीन टाइप की होती है, मशीन भी होती है, कभी-कभी लॉन को बराबर करने के लिए भी वो ऐसे उसको रोल किया जाता है। तो एक तो होता है उसको पुल करिए, भाई घास काटने की मशीन क्या होती है, ऐसे खींचिए तो उसका नीचे का पार्ट ऐसे घूमता है और घूमने से वो घास कटती है, ठीक है। तो ग्रास कटर नहीं लिखा हुआ है, तो Lawn Roller मतलब समझिएगा कि एक लॉन है उसको बराबर करना है, ठीक है। जैसे खेल का मैदान होता है उसमें लॉन बराबर करना होता है तो एक रोलर होता है, तो उसको उसमें मशीन चलाती है आजकल। लेकिन अगर आपको, आपको चलाना पड़े तो दो तरीके से उसको चला सकते हो। एक तो ऐसे पुल कर लीजिए, एक कहते हो ऐसे होता है पुश कर दीजिए। तो पुलिंग करने से ज़्यादा ठीक है या पुश करने से ज़्यादा ठीक है? तो हेडिंग तो एक पड़ी है कि pulling the lawn roller is easier than to push it, यानी पुलिंग करना ज़्यादा आसान है। क्यों है, क्या है, ज़रा समझिएगा। पहले हम इसको पुल करेंगे फिर हमको पुश करेंगे। देखिए पहले तो हम पुलिंग करने जा रहे हैं, टू पुल द रोलर। हम इसमें दिखाएँगे क्या, हमको पुल करना या पुश करने में दिक्कत क्या वहाँ पर है। दिक्कत है फ्रिक्शनल फोर्स, किसी में ज़्यादा हो सकता है, हो सकता है किसी में कम हो सकता है। देखो पुल करने जा रहे हैं, सावधान, ये एक रोलर है, तो रोलर का हम क्या दिखाएँगे, ये पहिया केवल, ठीक है, और ये ग्राउंड को ऐसे टच कर रहा है, ठीक है, गोल ही है वो माना जाएगा इसको, माना ये बिल्कुल सर्कुलर है, ठीक है। तो दो चीज़ें हैं, एक तो इसका वेट वर्टिकली डाउनवर्ड एक्ट करेगा और दूसरा इसका रिएक्शन फोर्स अपवर्ड एक्ट करेगा। ये दोनों कहाँ पे एक्ट करेंगे, इसके सेंटर पे। जब इसको पुल करते हो तो आप एक्चुअली फोर्स कहाँ लगाते हो, यहाँ से खींचते हो ऐसे कि कैसे खींचते हो? आप जो भी फोर्स लगाओगे वो कहाँ से होकर जाएगा, सेंटर से, ठीक है। तो हम अगर पुल करेंगे तो हम कुछ ऐसे पुल करेंगे ना, फोर्स से लगा करके, ऐसे आगे खड़े हो गए, ऐसे खींच रहे होगे। और हमने कहा मान लेते हैं कि हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पे हमने इसको पुल किया, हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पे पुल किया। क्या जिधर आप पुल कर रहे हो उधर रोलर जा रहा है? जिधर जा रहा है उधर क्या आप फोर्स लगा रहे हो? उधर लगा रहे हो, मतलब जिधर फोर्स लगा रहे हो उधर जा रहा है रोलर, और जिधर आप इधर लगा रहे हो ना फोर्स, इधर जा रहा है रोलर, और जिधर जा रहा है उधर आप फोर्स लगा रहे हो, बिना फोर्स के ही जा रहा है, यानी कि फोर्स उधर लगा नहीं रहे हो, लेकिन फोर्स का एक कंपोनेंट है जो उस डायरेक्शन में है। तो यानी कि इधर की ओर एक फोर्स एक्ट कर रहा है, कितना, एफ कॉस थीटा, और एक इसका वर्टिकल कंपोनेंट होगा एफ साइन थीटा। जब रोलर जाएगा तो खींचेगा किधर, आगे की तरफ, तो फ्रिक्शन किधर लगेगा, कौन सा फ्रिक्शन होगा? ये काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा, यानी कि काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा। अब कॉन्सेप्ट समझिएगा, काइनेटिक फ्रिक्शन में बड़ा कंफ्यूजन आप लोगों को होता है कि जब इधर के फोर्सेस बराबर इधर के फोर्सेस आप करते हो तो आप कहेंगे भाई नेट फोर्स क्या हो गया, जीरो, तो नियमतः बॉडी को मूव नहीं करना चाहिए। हैं, कहाँ पे? नहीं, पुलिंग पुशिंग नहीं, ऐसे क्वेश्चन तो बहुत सारे होंगे इसमें, पुलिंग पुशिंग वाली वर्ड थोड़े आए हैं। तो यानी कि नहीं, वो तो कंसेप्ट हम बता रहे थे कि अगर इध-, फ्रिक्शन इधर लग रहा है और अगर इधर कोई अपोजिट फोर्स काम कर रहा है और दोनों फोर्सेस को हम इक्वल कर दें तो आपको क्या लगेगा कि नेट फोर्स जीरो हो गया, तो बॉडी को मूव नहीं करना चाहिए, जबकि ऐसा नहीं होता है। हमने कहा था अगर बॉडी मूव करना शुरू कर दे तब भी आपको लगातार फोर्स लगाना पड़ेगा बिकॉज ऑफ द फ्रिक्शन। तो अगर फ्रिक्शन के बराबर आप फोर्स इधर लगाते हो अपोजिट डायरेक्शन में तो नेट फोर्स अभी भी जीरो है, लेकिन बॉडी एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रही है। ठीक है, अब देखिए, यानी इन इक्विलिब्रियम, इन इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम का मतलब क्या हो गया कि नहीं, नहीं अबाउट तो मूव नहीं, मूव तो कर ही रही है, नेट फोर्स जीरो है बॉडी पे। तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में ऊपर कितने फोर्स काम कर रहे हैं, R plus F sine theta, और इधर कितने फोर्स काम कर रहे हैं, डाउनवर्ड एम जी काम कर रहे हैं। हमें कुछ नहीं निकालना है, हमें एक्चुअली केवल फ्रिक्शनल फोर्स निकालना है। जिसमें फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा उसमें आपको फोर्स ज़्यादा लगाना पड़ेगा, बस और कुछ नहीं करना है। ठीक है, अच्छा यहाँ से आर की वैल्यू क्या निकलेगी, M G minus F sine theta. हम फ्रिक्शनल फोर्स को इसके इक्वल नहीं करने जा रहे हैं, हम केवल, हमने जो हेडिंग डाल रखी है कि pulling is easier than pushing, तो हम इतना दिखाएँगे कि किस केस में फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा लग रहा है, क्योंकि फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से ही हमको फोर्स ज़्यादा लगाना पड़ रहा है। अच्छा, यहाँ पर फ्रिक्शनल फोर्स कितना है, फ्रिक्शनल फोर्स एफ के बराबर क्या फॉर्मूला होता है, म्यू के इंटू आर होता है ना। सोच रहे थे क्या बोलें, म्यू के इंटू आर, और हमने कहा था आर को अल्टीमेटली हटाना पड़ता है, तो ये हो गया म्यू के, और आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, M G minus F sine theta. ये आपका एफ के हो गया, यानी पहले केस में आपका ये फ्रिक्शनल फोर्स है। इसे नोट करिए पहले आप। अब देखो इसको पुश करने जा रहे हैं तो ये रोलर है, ठीक है, ये ग्राउंड पे रखा हुआ है, ये इसका वेट डाउनवर्ड काम कर रहा है, इसका रिएक्शन फोर्स अपवर्ड काम कर रहा है, ये इसका सेंटर है। आप जो पुश करने के लिए फोर्स लगाओगे वो कहाँ लगाओगे? यहाँ लगाओगे, ऐसे पुश करोगे, ऐसे ही धक्का मारोगे, कहाँ लगाओगे? कहीं उधर पुश करोगे, इधर पुश पुश कर रहे हो, उधर ले जा रहे हो, तो जहाँ भी करोगे उसका जो रिजल्ट, जो लाइन ऑफ एक्शन कहाँ होनी चाहिए? सेंटर पे। तो हम ऐसे कुछ इसको पुश कर रहे हैं, ठीक है, एफ फोर्स लगा के हम इसको पुश कर रहे हैं ऐसे, ठीक है। अब चूंकि पिछले वाले में आपने हॉरिजॉन्टल से एंगल बताया था, तो यहाँ भी हॉरिजॉन्टल से ही लगाओ। ये हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पे हम पुश कर रहे हैं। देखो फोर्स ऐसे लग रहा है, ये, ये फोर्स अप्लाई करो, ध्यान रखिएगा, वो F sine theta F cos theta में कंफ्यूज ना होना। नहीं, ये हॉरिजॉन्टल है, ये एंगल भी थीटा होगा ना। तो देखिए एफ का जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा वो क्या होगा? एफ कॉस थीटा। इधर थोड़ी होगा, इधर तो उल-, इस, इस डायरेक्शन में है ना। और एफ का जो वर्टिकल कंपोनेंट किधर काम करेगा? एफ साइन थीटा। अब बताइए फ्रिक्शन इधर लगेगा लेफ्ट तरफ या राइट तरफ? भाई ये रोलर जाएगा उधर ही ना, तो फ्रिक्शन अभी भी इधर काम कर रहा है। इसका नाम दे दो एफ के डैश, चेंज कर दो कुछ, हमको दोनों का नाम चेंज करने हैं ना। तो देखिए इन इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम आर ऊपर कुछ और तो है नहीं, ऊपर तो आर ही है ना, इज इक्वल टू डाउनवर्ड कितना है, M G plus F sine theta, ठीक है। और frictional force, force of friction, force of friction, इसको हमने एफ डैश के माना है, F dash K. Coefficient of friction change करेंगे वही लिखें, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन चेंज करेंगे वही लिखें। कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन सरफेस पे हो तो डिपेंड करता है वो वही रहेगा। यानी ये हो गया आपका म्यू के और इंटू आर, आर की वैल्यू रख दीजिए उठा करके, F dash K is equal to mu K into R की वैल्यू क्या है, M G plus F sine theta. ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। देखिए इक्वेशन वन में जो आपका फ्रिक्शन था वो M G minus F sine theta था और यहाँ M G plus sine F sine theta है। अगर हम दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करें बाई इक्वेशन वन एंड टू, तो पहले वाला फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा है बाद वाला, यानी कि F dash K is greater than F K. अब फ्रिक्शन ज़्यादा होगा तो आपको उसको खींचने के लिए ज़्यादा इजी होगा कि टफ हो जाएगा। तो वही तो आपसे कह रहा है कि पुलिंग में फ्रिक्शन कम लग रहा है और पुशिंग में फ्रिक्शन ज़्यादा लग रहा है। तो लिखिएंगे दिस शोज दैट कि pulling is easier than pushing. समझ में आई बात नहीं आई? इसका स्टेटमेंट लिख दीजिए नीचे उठा करके।